अन्यवेश्कार आद हम डिस्कस करेंगे हचपीएस्यक्षी का प्रीवेश सिपर है इसकाथ हम साइज का सेक्षिन जो हो डिस्कस करेंगे तो साइज के इंपोर्टन कोश्चन तो हम देखेंगे ही काफी टायम के बाद साइस के लिए और स्टक्रव यह रहे कि Common Question है कई बार पुछे जाता है Convex Lens को जो है Converging Lens भी कहा जाता है Option C जो है उसे इंसरे उसी दरह पुछे जाता है कि Concave Lens को किस नाम से जाना जाता है तो Concave Lens को जो है वो Diverging Lens कहा जाता है उसी दरह पुछे जाता है कि Convex Mirror को क्या कहा जाता है और concave mirror को कहा जाता है concave mirror को जो है conversion mirror कहा जाता है तो यह थोड़ा opposite है और important है जितना भी है याद रखे question number 84 देखिए 84 में क्या पुछा गया है the penetrating power of x-rays is increased with the increase of its जो x-rays होती है उनकी penetrating power जो होती है भेदने की जुक्समता होती है वो बढ़ती है पर उन्तु किसके बढ़ने के साथ तो frequency के बढ़ने के साथ उनकी penetrating power भी जो है वो बढ़ती है question number 84 का option c जो है वो सही answer है बस यहां से इतना ही याद रखे यह important question है directly इसी तरह से question जो है वो पूछे जा सकता है question number 85 देखिए यह भी direct question है यहां पर पूछा गया है in most of the liquid fuel rockets the fuel is जो अधिकांस द्रव्य engine rocket होते है उनमें कौन सा इंधन जो है वो यूज किया जाता है question number 86 की बात करेंगे तो 85 की बात करेंगे तो 85 का option c जो है वो सही answer है refined kerosene जो है वो यहां पर use किया जाता है 85 का option c सही answer है question number 86 देखिए यहां पर पूछा गया है the energy obtained by sun and stars is known as तो जो energy होती है जो सूरे और तारों से प्रापत की जाती है उस energy को क्या कहते है उस energy को जो है वो steeler energy खा जाता है option c जो है इस question का सही answer होगा option c सही answer है तो कवे बार question पूछ ले जाता है कि steeler energy का जो source है वो क्या है तो जो energy sun और star से obtained होगी वही इनका source भी है question number 87 देखिए अच्छा सूरे की किर्णों से हमें कौन से वीडामेन मिलती है यह question आप इसका answer comment करके बता देजिए उस वीडाविन का क्या नाम है और उसका chemical नाम भी आप comment करके बता देजिए question number 87 देखिए यहाँ पर पूछा गया है photographic films contain a coating of जो photographic film होती है इनके उबर परत जो चड़ी होती है वो किसकी होती है यह भी common question जो है वो कहें बार पूछा गया है तो यह होती है silver bromide की option a silver bromide जो है वो सही answer है याद रखेगा जो photographic films होती है उनके उबर जो परत होती है वो silver bromide की होती है अगला question देखिए 88 question है यहाँ पर पूछा गया है विच अमंग दा following gives green color in a firework यह जो पटाके आदिस्वाजी होती है इनमें जो हरा रंग निकलता है वो किसके कारण जो है वो निकलता है हरे रंग के निकलने के पीछे जो कारण होता है वो होता है barium coloride 88 का option B जो है वो सही answer है barium coloride जो है अब यह दो question 87 और 88 question यह दोनों है question ऐसे हैं कहीं बार exam में पूछे गए है और commonly directly इसी तरह से copy कर लिए जाते हैं तो इन दोनों को ही याद रखिए उसी तरह question number 89 देखिए 89 में पूछा गया है baking soda is baking soda का आपको chemical नाम बताना है किसको किस नाम से जाना जाता है baking soda को जो है वो sodium bicarbonate के नाम से भी जाना जाता है sodium bicarbonate option D जो है sodium bicarbonate के नाम से इसको जाना जाता है यह baking soda का chemical नाम भी आप कह सकते हैं question number 90 अच्छा यहाँ से कुछ और भी चीज़े जान लेजे baking soda से यहाँ से washing soda भी पूछ जाता है इसको जो है वो sodium carbonate कहा जाता है sodium carbonate washing soda को कहा जाता है कभी बार एक्जाम में जो है plaster of Paris का formula पूछ लिया गया है plaster of Paris का जो formula होता है C.A.S.O.4 half H2O यह plaster of Paris का formula होता है question number 90 देखिए 90 में पूछा गया है the raw material used for manufacturing rayon is जो rayon होता है कौन सा कच्चा प्रतार जो है वो इस्तेमाल किया जाता है तो उसको बनाने के लिए जो है वो serulose का इस्तेमाल किया जाता है option C जो है वो सही answer है कभी बार exam में पूछ ले जाता है कि rayon जो है यह किस तरह का fiber है तो यह synthetic fiber का example जो है वो माना जाता है synthetic fiber जो है इसके और कौन-कौन से example है तो एक तो रेयोन हो गया यह इसका example है nylon भी जो है इसका example है और polyster भी जो है इसका example है synthetic fiber के यह आप याद रखिए यहाँ से question number 91 देखिए 91 में क्या पूछा गया है which one of the following insect does not show metamorphism during development तो निम्मन मैंसे कौन सा कीट ऐसा है जो अपने विकास के दोरान जो है कायंतरन नहीं दरसाता है तो metamorphism जो है किसके दोरा नहीं दरसाया जाता है option D silver fish के दोरा नहीं दरसाया जाता है next question देखिए यहाँ पर पूछा गया है अपिकल्चर is associated with जो अपिकल्चर टरम है यह किसके साथ संबंद रखती है तो अपिकल्चर जो है वो रिलेट करती है honey B से option A जो है वो सहिंद से अब honey B से तो यह संबंद रखती है honey B जो होती है यहाँ से आपको पता होना चाहिए कि natural जो nature होता है honey का वो कैसा होता है अगला question देखे 93 question 93 question में क्या पूचा गया है poison glands in snake are situated on the sample में जो विसकी गरंथी होती है वो कहाँ पर स्थित होती है यह स्थित होती है अपर जाओ में जो उसका उपरी जबड़ा होता है वहाँ पर यह poison gland जो होती है यह आज अर्द रखीगा यह important question है भी यह काधिबार ही repeat ह पूच लिया जा सकता है question 94 देखिए which is also known as emergency hormone तो emergency hormone जो है वो किसको कहा जाता है emergency hormone जो है वो addernaline gland को कहा जाता है addernaline option c जो है वो सही answer है अब addernaline को कहा जाता है emergency hormone अचा कई बार question पूच ले जाता है exam में कि जो human body है उसमें largest gland कौन सी है human body में जो largest gland है वो liver को कहा जाता है उसी धरा smallest gland भी जो है वो पूच ली जाते है smallest gland कौन सी है पिनियल ग्लेंड जो है वो smallest gland है human body में smallest gland लार्चेस्ट ग्लेंड अमर्जेंसी होर्मोन इसा प्यात नेक्स्ट कोईशन देखिए 95 यहां पर पूचा गया है ग्रीन हाउस इफेक्ट इसके कारण हो था जिसको ग्रीन हाउस इफेक्ट कहते हैं जिसका में जो रीजन है वो carbon dioxide है option A जो है अब carbon dioxide तो इसका कारण है इसके अलाबा भी इसके कारण है जैसे कि जब atmosphere में ज्यादा प्रजेंस हो जाती है water paper की carbon dioxide की methane की इस तरह की gases जो है ग्रीन हाउस के लिए responsible होती है तो carbon dioxide तो main है इसके लिए water vapor भी जो है एक main reason माना जाता है तो यह तो आप याद रखे कि कौन सी gases है यह gases important है greenhouse effect के लिए next question देखिए हमारे बास क्या दिया गया है यहां पर पूछा गया है जो फ्लावर होते हैं वह खुस्पू उत्तरजित करते हैं क्यों करते हैं ताकि वह अट्रेक्ट कर सके इंसेक्ट को option c जो है इसका सही अंसर होगा तो अगला कोशी देखिए 161 यहां पर पूछा गया है convection अकर इन भी 14 फॉलोई निम्मन मैंसे किसमें समहन होता है convection किसमें ह हम बात करेंगे तो 161 का जो है वह सही अंसर क्या होगा इसका option भी सही अंसर होगा only solid and liquids तो केवल तरल और गैस जो होते हैं उनहीं में convection होती है यह याद रखिए next question देखिए 162 162 में क्या पूछा गया है which is not reducing sugar इन मैंसे कौन सी not reducing sugar question number 162 के अगर हम बात करेंगे 162 का option भी सही अंसर है सुक्रोस सुक्रोस जो है वो non reducing sugar मानी जाती है next question वैसी तो इसका है तो जब English का section discuss किया जाएगा तो इन questions को इस time हम discuss करेंगे यहां पर देखिए 27 question में क्या पूछागया है 27me question में पूछा गया है scientific study of birds is known as ûसको क्या कहते है उसको Ornithology, Chelsea je co гukha जाता है option c or undertology जो है वसी तरह question पूछ ले जाता है कि जो ऑमिंचिक s subscriber होथी हो जाता है उसको पैडानौजी जो है कहा जाता है उस्को basically पूच ले जाता है उसी तरह scientific study of cancer तो ये दो तिन scientific studies important है मैंने आपको बताई इनको याद रखेगा question number 28 देखे यहाँ पर पूछा गया है natural indicator is तो इनमें से natural indicator कौन है तो इस question का सही answer होगा option A phenol phethylene phenol phethylene जो है वो एक natural indicator जो है वो माना जाता है option A इस question का सही answer होगा question number 29 देखे यहाँ पर पूछा गया है saving mirror is अब देखे इनमें से saving mirror कौन सा है तो इनमें से saving mirror जो है वो है concave mirror option A जो है उसे answer है अभी मैंने concave mirror concave lens concave इन सभी के बारे में हमने बात की अब concave mirror के थोड़े से बारे मैं जान लेते है तो concave mirror जो है as a saving mirror भी use होता है यह head mirror जो लगाड़ियों का होता है उसमें भी use होता है solar finances जो हती है वहाँ पर भी यह use होता है astronomical telescope जो होता है वहाँ पर भी यह use होता है तो यह तो Concave mirror के example होगे जो हाँ पर इसका use किये जाते है उशेतरा convex mirror भी होता है तो convex mirror के क्या-क्या example आप बता सकते हैं convex mirror एक तो एक तो यह rear view mirror जो गाड़ियों का होता है वहां पर यूज होता है दूसरा यह जो street lamp होते हैं उनमें as a reflector भी यह गाम करता है तो यह भी convex mirror के बारे में एक दो चीज़ें आप याद रखेंगे यह हो गया concave mirror, convex mirror के बारे में important बात है तो दो तीन paper हमने discuss किये एक दो पेपर तो ऐसे थे कि जिनमें दो तीन question ही पूछे गए थे प्रन्तु science की अब इन्होंने थोड़ी सी strength बढ़ा दिया तो चार-पांच question science के पूछ ले थे हैं इसके लावा देखो अगर अभी तक आपने टेलिग् thank you thank you very much for watching and listening to it very patiently